Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो आठ के मल्टीपल से होंगे। जैसे कि आपने आठ Fande, आठ Fande, आठ Fande और लास्ट में दो Fande स्टिच के रखने होंगे। और ये जो design है ये टोटल बारह रॉ का design है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आठ के मल्टीपल से सोलह Fande लिए हैं और दो Fande स्टिच के, तो टोटल हमने यहाँ पर अट्ठारह Fande लिए हैं। और नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। और आप कोई भी बॉर्डर इसके नीचे बनाना चाहें वो बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ये वाला one by one twisted border बनाया है रिबिंग स्टिच के साथ। तो अगर इसे सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ जाकर आप सीख सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो पहली रॉ है और सीधी साइन है, स्टिच स्लिप कर लेंगे और यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन। अब दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट टू लेफ्ट इस तरफ को, पीछे से एक फंदा आगे लेकर आएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों Fande सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन Fande सीधे बुने, दो, तीन, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट की और सीधे बुने, फिर से दो Fande सीधे, दो, तीन। ये हमारा आठ फंदों का पैटर्न है। देखिए दो, चार, छः, आठ, फिर से पैटर्न रिपीट करते हैं। तो एक बार फिर से देखिए तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन, दो Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों Fande सीधे, एक, दो। अब तीन Fande सीधे, एक, दो, तीन। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में एज स्टिच है, इसको हम सीधा ही बना लेंगे। तो हमारी पहली रॉ जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी रॉ उल्टी साइन, इस रॉ में हम सभी Fande उल्टे उल्टे ही बुनकर कंप्लीट करेंगे।
एज स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। तो अब देखिए तीसरी रो है सीधी साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। आगे की तरफ से एक फंदा आगे लेकर जाएंगे, पीछे की तरफ से आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो। अब दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे की साइड से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो, फिर दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इसके सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके और सीधे बुने, दो फंदे सीधे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे। अब इनको सीधा बना लेंगे, एक दो, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक दो, अब दो फंदे सीधे, एक दो, लास्ट में स्टिच है, सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो चुकी है। चौथी रो रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। अब देखिए पांचवी रो और सीधी साइड एज स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा। अब दो फंदे लेफ़्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, आगे की साइड से एक फंदा आगे लेकर जाएंगे, पीछे की साइड से आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक दो। अब दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, सेंटर के दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, सीधा बुनेंगे। एक, दो, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा। एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो चुकी है, छठी रो है रॉन्ग साइड। फिर से सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। एज स्टिच भी सीधा ही बनाएंगे। <clears throat> अब देखिए सातवीं रो है और सीधी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर जाई डालेंगे। अब हमने क्या करना है, यहाँ से ये, अ, दो फंदे, एक दो फंदे, अ, जो हैं वो छोड़कर ये हमारा जो नेक्स्ट यहाँ से ये देखिए वन टू थ्री फोर्थ ये वाला जो होल है नीचे से जहाँ से हमने, अ, फंदे स्टार्ट किए थे ट्विस्ट करने, वहाँ से हम एक्स्ट्रा लूप बनाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। इसको हम चार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए इस होल में से नीडल इंसर्ट करेंगे और एक एक्स्ट्रा लूज लूप बनाएंगे और एक फंदा सीधा। अब ऐसे ही हम तीन बार और बनाएंगे, टोटल चार बार बनाएंगे। एक बार हमने बना लिया, अब दूसरी बार फिर से सेम होल में से एक्स्ट्रा लूप बनाएंगे इस तरह से, फिर एक फंदा सीधा, दो, फिर तीसरी बार बनाएंगे लूज फंदा, एक फंदा सीधा, तीन, फिर चौथी बार बनाएंगे लूज फंदा, एक फंदा सीधा, चार, और फिर जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, एक दो, और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली, फिर चार बार एक एक्स्ट्रा लूप बनाया, एक फंदा सीधा बुना, वन टू थ्री फोर, फिर जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट कर लेते हैं। तो देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, जाई डालेंगे। अब इस होल में से एक्स्ट्रा लूप बनाएंगे जहाँ से हमने फर्स्ट टाइम ट्विस्ट किया था, तो इसको थोड़ा सा लूज ही रखेंगे। एक फंदा सीधा चार बार बनाएंगे, वन, एक बार बना लिया, अब दूसरी बार बनाएंगे लूज फंदा, फिर सीधा बुनेंगे टू, अब तीसरी बार बनाएंगे लूज फंदा, सीधा बुनेंगे, फिर से लूज फंदा बनाएंगे चौथी बार और एक फंदा सीधा चार, फिर जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप कर लेंगे, एक दो, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो यहाँ तक हमने दो पैटर्न जो हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं। लास्ट में एज स्टिच है सीधा बुन लेंगे। ये हमारी सातवीं रो जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब आठवीं रो है उल्टी साइड, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, एक दो, धागा पीछे करेंगे। अब चार बार दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। फिर धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो। आ, ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, चार बार दो फंदों का एक फंदा बनाया, दो चार, फिर दो फंदे उल्टे, फिर से पैटर्न रिपीट कर लेते हैं। दो फंदे उल्टे, एक दो, चार बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर। धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, एज स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। तो देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो चुकी है और हमारा हाफ पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से यही एट रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। अब ये वाला पैटर्न यहाँ पर और ये वाला यहाँ पर आएगा। तो देखिए किस तरह से करेंगे। अब देखिए स्टार्टिंग में हम यहीं से जो है वो रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट कर लेंगे, ये हमारा जो एज स्टिच है इसके साथ ही। तो देखिए पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधा बुनेंगे, एक दो। अब छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, छः। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, छः फंदे सीधे, दो चार छः। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे। तो देखिए ये हमारे जो फंदे सेंटर में दो आए हैं इनको अब इस तरह से ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक दो, अब छः फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः। तो यहाँ तक हमने दो पैटर्न जो हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं। अब दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, लेकिन इसको इस तरफ को ट्विस्ट नहीं करेंगे, इसको हम इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। पीछे का फंदा आगे लाएंगे स्टिच, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधा बना लेंगे, एक दो। ये देखिए नाइन्थ रो, नौवीं रो कंप्लीट हो गई है, दसवीं रो है रॉन्ग साइड। फिर से इस रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। एज स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। तो अब देखिए ये हमारी ग्यारहवीं रो है, सीधी साइड एज स्टिच स्लिप करेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक दो। अब चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने सॉरी ये दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे इस तरफ को, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे और दोनों फंदे सीधे, एक दो। ये हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, चार फंदे सीधे, दो चार, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके और सीधे बुने। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे का फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को ट्विस्ट कर लेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधे, एक दो।
तो यहाँ से यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट कर लिए हैं। लास्ट में स्टिच है, सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रॉ कंप्लीट हो गई है, बारहवीं रॉ रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। अब देखिए तेरहवीं रॉ है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब दो फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को लेकर जाएंगे, पीछे से एक फंदा आगे और आगे वाला एक फंदा पीछे, दोनों फंदे सीधे बुन लेंगे। एक, दो, अब सेंटर के दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को लेकर जाएंगे इस तरह से, और दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके सीधे बुने, सेंटर के दो फंदे सीधे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इसके सीधे बुने, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे से एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, दोनों फंदे सीधे, एक, दो, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को लेकर जाएंगे, पीछे का फंदा आगे, आगे वाला फंदा पीछे, और दोनों फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा सीधा। लास्ट में स्टिच सीधा बना लेंगे। थर्टीन यानी कि तेरहवीं रो कंप्लीट हो गई है। फोर्टीन रो, चौदहवीं रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। रो फिफ्टीन, पंद्रह रो सीधी साइड, ए स्टिच स्लिप करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम स्टार्टिंग में एक, दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर दो फंदे जाई डालेंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, और यहाँ से जहाँ से हमने ये दो फंदे स्टार्टिंग में ट्विस्ट करना स्टार्ट किए थे, ये देखिए यहाँ से लूज स्टिच बनाएंगे तीन बार और एक फंदा सीधा बुनेंगे, सॉरी चार बार लूज स्टिच, एक फंदा सीधा, वन, फिर से लूज स्टिच बनाएंगे, एक फंदा सीधा, टू, सेम होल में से लूज स्टिच बनाएंगे, एक फंदा सीधा, थ्री, लूज स्टिच बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फोर। फिर जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया, जाई डाली और चार बार लूज फंदा बनाया और एक फंदा सीधा बुना। ये देखिए वन टू थ्री एंड फोर, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा। फिर से ऐसे ही पैटर्न रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में हमारे पास दो चार पाँच फंदे बचेंगे तो आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे और तीन फंदे ये सीधे बना लेंगे, दो और तीन। फिफ्टीन पंद्रहवीं रॉ कंप्लीट हो गई है। सिक्सटीन सोलहवीं रॉ एज स्लिप करेंगे, आम चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे, चार बार आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, वन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, टू, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, फोर, दो फंदे उल्टे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, चार बार दो फंदों का एक फंदा बनाया, दो चार दो फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे और लास्ट में हमारे पास पांच फंदे बचेंगे, पांचों फंदे उल्टे बना लेंगे, एक दो तीन चार, स्टिच, पांचवा फंदा उल्टा बना लेंगे। तो देखिए रॉ सिक्सटीन कंप्लीट हो चुकी हैं और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू सिक्सटीन सोलह रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.